बढ़ो बदलो देश के साथ, इस इरादे को लेकर ET नाउ स्वदेश आपको आर्थिक आजादी और आर्थिक आत्मनिर्भरता दिलाने की राह पर निकल चुका है। मकसद बस इतना है कि पैसों के साथ आपका ऐसा अटूट रिश्ता बनाया जाए जिसको लेकर कोई भी आर्थिक तंगी आपको परेशान ना करे और आपका कोई भी सपना अधूरा ना रह सके। मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल और बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी इस खास पेशकश में, हमारी इस नई शुरुआत में जिसका नाम है ET Money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर। ये एक ऐसा शो है जो आपकी फाइनेंशियल जर्नी में आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलेगा। और आज की इस खास चर्चा में मेरे साथ खास मेहमान भी हैं, ET Money के सीओओ संतोष नवलानी मेरे साथ हैं। स्वागत है आपका स्टूडियो में और इस बेहद खास पेशकश में।
शुक्रिया, thank you.
तो ET Money बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर, जब हम ये सुनते हैं तो लोगों को लगता है कि शायद हमें देश के बजट का ख्याल रखना होगा, लेकिन यहाँ पर हम हम आपके बजट और आपकी कमाई और आपके निवेश की बात करेंगे। मैं चाहती हूँ कि हम शो की शुरुआत करते हैं लोगों को एक निवेशक क्या होता है, एक इन्वेस्टर क्या होता है, इसकी समझाइश के साथ, है ना। क्योंकि आमतौर पे जब हम हम तो पूरा दिन चैनल पर मार्केट्स की बात करते रहते हैं, जहाँ पर ट्रेडर्स भी आते हैं, निवेशक भी आते हैं, लेकिन जब बात होती है ना संतोष फाइनेंशियल पोर्टफोलियो की, फाइनेंशियल प्लानिंग की, तो बहुत ज़रूरी होता है और थ्रस्ट दिया जाता है एक वर्ड को जो कि होता है निवेशक।
या
निवेशक क्या होता है, किस मानसिकता का होता है, किस व्यवहार का होता है, ये बताएं।
every individual in some form एक निवेशक होता है।
हम्म
जस्ट that हम रियलाइज नहीं करते कि हम एक इन्वेस्टर हैं। I give an example. आप एक बच्चे को देखिए, uh, एक बच्चा uh, हमेशा अपने इनपुट्स, एनर्जी, टाइम स्पेंड करता है, uh, बहुत इन्वेस्ट करता है टाइम और एनर्जी को टू बिकम बेटर स्टूडेंट, क्योंकि उसको अच्छा करियर चाहिए होता है।
राइट, सही बात है।
uh, एक एम्प्लॉई, uh, एक एंटरप्रेन्योर अपना टाइम और एनर्जी अपने बिजनेस को या अपने करियर को बेटर करने में लगाता है कि आपका स्किल बेटर हो, आपका आर्ट बेटर हो या आपका बिजनेस बेटर हो।
हम्म हम्म
आप टाइम और एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे होते हैं सो that आप कोई बड़ा बना पाएँ।
हम्म
वैसे ही एक इन्वेस्टर जब फाइनेंशियल आउटकम्स के लिए इन्वेस्ट करता है, जब हम अपनी एनर्जी एनर्जी अपनी टाइम एक पैसे के तौर पे लगाते हैं तो हम एक फाइनेंशियल इन्वेस्टर बन जाते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन because हम हमेशा इन्वेस्टर वर्ड को एसोसिएट करते हैं फाइनेंशियल मार्केट्स के साथ, uh, हम जो टाइम, एनर्जी, मेहनत uh, और लगन से uh, जो पढ़ाई करते हैं या uh, अपने ऑफिस में काम करते हैं, वही हम मार्केट्स में लगाना भूल जाते हैं, क्योंकि हमको बताया जाता है कि इन्वेस्टर मार्केट में होता है, आप कभी इन्वेस्टर थे ही नहीं, जबकि आप इन्वेस्टर हमेशा रहे हैं।
हम्म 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 हाँ।
सो uh, जब आप Same energy, same passion, same patience, same intelligence के साथ अपने फाइनेंशियल आउटकम्स की तरह काम करेंगे तो आप इन्वेस्टर बन जाते हैं।
क्या केवल जो बाजार में निवेश करता है वही इन्वेस्टर होता है, या जिसके पास एक फाइनेंशियल पोर्टफोलियो होता है, फाइनेंशियल गोल्स होते हैं, आर्थिक लक्ष्य होते हैं, वो एक निवेशक होता है?
दोनों होते हैं, लेकिन अलग-अलग लक्ष्य के लिए काम कर रहे होते हैं। सो फॉर एग्जांपल, आपका इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो अगर म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टेड है तो म्यूचुअल फंड्स का फंड मैनेजर आपके पैसे को इन्वेस्ट कर रहा है एज एन इन्वेस्टर और आपके पैसे को संभाल रहा है।
ओके। हम्म। हम्म।
जब आप खुद इन्वेस्ट कर रहे होते हैं in a stock, in a share,
hmm. हम्म।
खुद की रिसर्च करने के बाद, तो आप खुद के लिए इन्वेस्टर होते हैं।
हम्म। राइट, राइट।
तो अल्टीमेटली हर आदमी, हर इंडिविजुअल एक फाइनेंशियल आउटकम के लिए इन्वेस्ट कर रहा होता है। एक फंड मैनेजर के लिए वो जॉब है जो उसको उसकी इनकम अर्न करने का मौका देगा।
हम्म।
एक इन्वेस्टर के लिए, एन इन्वेस्टर के लिए उसके लिए वो फाइनेंशियल आउटकम है जो कि उसका कोई गोल लाइक अपने बच्चे के लिए एजुकेशन, अपना खुद का रिटायरमेंट या अपनी, अपनी, अपनी फैमिली के लिए बेटर फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट कर रहा होता है।
हम्म।
Outcomes can be different but both of them are investors.
hmm. अच्छा, अ, बहुत खूबसूरती से आपने समझाया कि एक क्या परिभाषा होनी चाहिए अ, एक निवेशक की, लेकिन कहीं ना कहीं एक निवेशक अ, होना इस बात पे निर्भर नहीं करता कि पैसों को लेकर आपका रिश्ता कैसा रहा है। देखिए, अ, हम भारतीयों को बचत करना तो हमेशा से सिखाते आते हैं बचपन से, है ना?
Yeah, yeah,
आपके, आपकी गुल्लक होती है जिसमें आप पैसे डालते हैं, अ, और मोटे तौर पे हम देखें तो हम एक सेविंग्स इकोनॉमी भी हैं, है ना?
yeah, yeah,
लेकिन इन्वेस्टमेंट के हमें गुर नहीं सिखाए जाते।
yeah,
पैसों को बचाओ लेकिन पैसों को निवेश करो ये नहीं सिखाया जाता, है ना?
yeah, yeah,
तो जैसे जैसे आप बड़े होते हैं आपका एक्सपोजर बढ़ता है, आप पैसों की अहमियत समझते हैं, अ, तो बहुत ज़रूरी है कि आप पैसों के साथ एक ऐसा रिश्ता अ, बनाएं जहां पर आपके पैसे आपका ख्याल रखें और आप भी अपने पैसों का ख्याल रखें।
yeah, yeah.
तो मनी बिहेवियर कितना अ, ज़रूरी होता है एक इन्वेस्टर के लिए?
Uh, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कविता। इट्स लाइक कोई भी, फॉर एग्जांपल, अगर मेरे को अपने पैसे से अच्छा रिश्ता चाहिए, विच मीन्स that मैं अपने पैसे पे भरोसा कर सकता हूँ फॉर my better future.
हम्म। Right.
मुझे तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी लगती हैं। एक होता है कंफर्ट, uh, कितना कंफर्टेबल मैं फील करता हूँ फॉर मेकिंग फाइनेंशियल डिसीजंस।
हम्म। ओके।
अगर मैं कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन करते वक्त एट ईज़ नहीं होता हूँ या फिर कन्वीनियंस फील नहीं करता हूँ या कॉन्फिडेंट फील नहीं करता हूँ, that means मुझे पैसा समझ में नहीं आता।
हम्म। ओके, अच्छा, इसको आप उदाहरण के तौर पे अगर मुझे समझा दें तो?
Second thing can be, so for example, you know, we were talking in the uh, sometime in the, before the show, and uh, somebody mentioned that you know uh, people uh, लोग जब इन्वेस्ट करते हैं बिटकॉइन में या क्रिप्टो करेंसी में तो वो ऐसे इन्वेस्ट करते हैं uh, जैसे रिस्क कुछ है ही नहीं।
सही बात है।
लेकिन uh, जब म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तब पूछते हैं रिस्क क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो इसलिए है क्योंकि uh, uh, हर आदमी अगर क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करेगा तो बाकी लोगों का कॉन्फिडेंस मेरे को कॉन्फिडेंस देता है कि मैं इन्वेस्ट करूं।
हम्म।
सो, क्योंकि हर आदमी मेरे आसपास में अगर मार्केट्स में इन्वेस्ट करेगा तो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। बट अगर वो नहीं हो रहा है जो कि आज बहुत लोग इंडिया में सिर्फ छः सात करोड़ डीमैट अकाउंट्स हैं, ओनली अबाउट तीन करोड़ म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स हैं। सो बहुत लोग हमारे आसपास ऐसे हैं जो इन्वेस्ट नहीं कर रहे होते हैं, इसलिए वो कॉन्फिडेंस नहीं होता है कि मैं कुछ कर पाऊंगा।
हाँ।
सो कंफर्ट तभी आता है जब इधर हम लोग उसमें इन्वेस्ट करते हैं टाइम और एनर्जी को समझने के लिए, या फिर हमारे आसपास लोग कर रहे होते हैं तो हमको भी कॉन्फिडेंस आता है।
हम्म।
तो वो वो एक चीज़ मिसिंग लगती है तो आप बराबर डिसीजन नहीं ले पाओगे। And it also it comes second point. Second point is you know satisfaction. So अगर मैं कंफर्टेबल uh, रह चुका हूँ फॉर टेकिंग इन्वेस्टमेंट डिसीजंस और वो इन्वेस्टमेंट डिसीजंस मेरे लिए सही काम करे हैं, मैंने कुछ पास में इन्वेस्ट किया जिसकी जिसकी इन्वेस्टमेंट रिटर्न काफ़ी अच्छी है और मैंने पैसा कमाया है, तो वो सेटिस्फैक्शन रहता है कि या मैं अगली बार भी सही डिसीजन लूँगा, right?
हम्म। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
So you build upon that success and उसकी वजह से आप uh, अपने आप को देखेंगे कि आप कंफर्टेबल बनते जाते हो to make more decisions of investments.
हाँ।
And third is reliability. So अगर uh, मैं अपने पैसे पे रिलाई नहीं कर सकता to take care of any emergency या कोई you know कभी कभी ऐसे खर्चे आ जाते हैं जो कि खुशी के खर्चे होते हैं, you know you end up planning a unplanned holiday, या सो it indulgence. सो अगर आपके पास पैसा होता है जो आपके uh, कभी कभी आए हुए अनप्लान्ड इंटेलिजेंसेस के लिए आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने को नहीं बोलता है, तो आपकी रिलेशनशिप विद मनी बेटर हो जाती है, right?
Right.
So that comfort, confidence, satisfaction and reliability, ये चार एस्पेक्ट्स अगर आपकी रिलेशनशिप में हैं पैसे के साथ, तो आप एक बेटर इन्वेस्टर भी बन सकते हैं और एक प्रोग्रेसिव ह्यूमन बीइंग भी बन सकते हैं आपकी लाइफ में।
हम्म। रिस्क का जिक्र किया आपने, मेरे ख्याल से ये एक ऐसा पहलू है जिसको लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। आ, लोग रिस्क को अपने निवेश से जुड़ा रिस्क खासतौर से कैसे समझें और ET Money में आप कैसे उनकी सहायता करते हैं कि वो रिस्क समझकर निवेश रणनीति बनाएं?
जी, रिस्क और रिटर्न बहुत क्लोजली जुड़े हुए you know words हैं, बट हम जब रिटर्न देखते हैं तो रिस्क भूल जाते हैं और रिस्क देखते हैं रिटर्न भूल जाते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ,
एंड ये विजिबल रह चुका है in Indian financial markets also. आप अगर देखेंगे जब 2008 में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था तो मार्केट्स ने तीन चार साल तक कुछ भी रिटर्न नहीं दिया था और uh, uh, कुछ भी इन्वेस्टर्स नहीं आ रहे थे मार्केट में, नए डीमैट अकाउंट्स नहीं खुल रहे थे, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो रही थी।
सही बात है। हम्म। हम्म।
वो क्यों हुआ था? क्योंकि लोगों ने 2007 में कुछ FOMO factor, fear of missing out factor at play के में सरेंडर होके इन्वेस्ट कर दिया था 2008 में at life time high in markets and समझा नहीं रिस्क है, रिस्क क्या है।
hmm. hmm. हम्म। hmm. हाँ। हम्म।
सो uh, आप जब रिस्क बिना समझे इन्वेस्ट करते हो तो कोई एक्सटर्नल फैक्टर आपकी पूरी प्लानिंग को बिगाड़ सकता है, या सो इसलिए बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप रिस्क को समझें और इन्वेस्ट करें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और आप मार्केट के रिस्क को तो नहीं समझ सकते बिकॉज मार्केट्स मूव रोज करते हैं, बट आप अपने बिहेवियर को समझ सकते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल 2008 में जब मंदी आई, अगर आपने अपना इन्वेस्टमेंट नहीं बेचा uh, और uh, आप 2011 2012 में पहुंच गए तो चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आपने पैसा बना लिया होगा, राइट?
हम्म। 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 सही बात है। हम्म।
अगर uh, 2020 में फॉर एग्जांपल आपने मार्केट में बाय किया या सेल नहीं किया तो भी आपका पैसा काफ़ी अच्छा बना होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका मतलब ये है कि आपने रिस्क को समझा, अपने रिस्क पर्सनालिटी को समझा, आप रिस्क में कैसे बिहेव करते हैं उसको समझा।
हाँ। उसको समझा।
सो मार्केट के रिस्क को समझने से अच्छा आप अपने रिस्क बिहेवियर को समझें, वो इंपॉर्टेंट है।
ओके। हम्म।
और ET Money में हम लोगों को हेल्प करते हैं by doing something called as investor personality assessment.
Okay.
So risk behaviour, investment behaviour, financial acumen, ये समझना इन्वेस्टर पर्सनालिटी का काम है।
हम्म।
इसमें हम लोग तीन चीज़ें करते हैं आपके लिए। uh, आप अगर इन्वेस्टर पर्सनालिटी टेस्ट देंगे तो आपको पता चलेगा कि uh, आपका लॉस सहन करने की क्षमता क्या है, आप कितना लॉस सहन कर सकते हैं।
अच्छा, कितना घाटा ले सकते हैं आप, ठीक है।
यस। सेकंड, आप फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को कितना अच्छे समझते हैं।
हम्म।
एंड थर्ड, आप uh, uh, जब इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेते हैं तो आप वो कॉन्फिडेंस के साथ लेते हैं कि ओवर कॉन्फिडेंस से लेते हैं, या बिकॉज ओवर कॉन्फिडेंस से जब आप डिसीजन लेते हैं तो जब भी आपका पैसा होगा आप उसको ज़्यादा रिस्की एसेट्स में लगा दोगे, और अगर कॉन्फिडेंस इन्वेस्ट करोगे तो शायद आप वो नहीं करोगे।
हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ।
सो, ये तीनों चीज़ें बेसिकली आप कितने कॉन्फिडेंस इन्वेस्ट करते हो, आपकी लॉस सहने की क्षमता क्या है और आपका फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग क्या है, ये तीनों एक रिस्क रेंज डिफाइन करता है कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं अपने फाइनेंशियल गोल्स के लिए।
हम्म।
And we also tag you as typically क्या हुआ है मार्केट में जितनी भी पास्ट में रिस्क असेसमेंट्स होती हैं उसमें लोगों को बोला जाता है कि आप कंजर्वेटिव हो तो आप कंजर्वेटिव रहोगे ज़िंदगी भर, आप मॉडरेट हो तो आप ज़िंदगी भर मॉडरेट रहोगे।
अच्छा, हाँ, मैं इसी पर आना चाहती थी बिकॉज़ क्या होता है ना, देखिए रिस्क आपको समझना ज़रूरी है कि किस अ, अ, निवेश के विकल्प में कितना रिस्क है, लेकिन आप जीवन में आगे भी तो बढ़ते हैं, आपकी कमाने की क्षमता बढ़ती है, आपको ज़्यादा अवेयरनेस हो जाती है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपकी रिस्क प्रोफाइलिंग में बदलाव भी तो आएगा, है ना?
यस यस, इसलिए इसलिए ET Money का जो रिस्क स्कोर है, जो मैं आपको बता रहा था कि कॉन्फिडेंस, लॉस सहन करने की क्षमता और फाइनेंशियल अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रोडक्ट्स और more understanding of financial products, ये तीनों चीज़ें गवर्न करती हैं एक dynamic risk range.
हाँ। हम्म। हम्म।
So instead of लोगों को लोगों को ये नहीं बोलते हम लोग कि आप कंजर्वेटिव हो, आप मॉडरेट हो, आप एग्रेसिव हो, हम बोलते हैं कि आपका रिस्क रेंज है सिक्सटी टू एट्टी या आपका रिस्क रेंज है सेवेंटी फाइव टू नाइन्टी फाइव या आपका रिस्क रेंज है फोर्टी टू सिक्सटी।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
इसका मतलब ये होता है कि जब भी आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन इंप्रूव होगी तो आप फोर्टी की जगह सिक्सटी पहुंच जाओगे, लेकिन आप सिक्सटी से आगे नहीं जाओगे, क्योंकि आपकी आ, आ, आपकी अपब्रिंगिंग जो हुई है बचपन से, आपने जो आ, आ, पैसे का माहौल देखा है, आपकी जो करियर में ग्रोथ है या नहीं है, या आपका जॉब कितना स्टेबल है या कितना फ्यूचरिस्टिकली पोटेंशियल है वो आपकी रिस्क एपेटाइट अंदर से कंट्रोल कर रहा होता है।
हम्म। आगे नहीं जाओगे। हम्म। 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 हाँ।
और इसलिए आप 40 टू 60 आए तो आप अपने लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए 60 जैसा इन्वेस्ट करिए, लेकिन शॉर्ट टर्म गोल्स के लिए 40 के इन्वेस्ट करिए।
हम्म।
तो हम लोगों को नहीं मानते कि आप कंजर्वेटिव हो। And we also give not a label but basically call you something as आप एक्सप्लोरर हैं, आप नई नई चीज़ों को जानना चाहते हैं और इन्वेस्ट करना चाहते हैं।
अच्छा। अच्छा।
आप एक रिसर्चर हैं कि आप कोई भी डिसीजन बिना सोचे समझे नहीं लेते हैं।
नहीं ले, हाँ।
आप एक स्ट्रेटेजिस्ट हैं कि आप बहुत अच्छे से प्लानिंग करके इन्वेस्टमेंट करते हैं।
हम्म।
या आप एक एडवेंचरर हैं जो कि आप ट्राई करते हैं, ट्राई कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है।
हम्म।
सो, हर आदमी अलग तरीके से इन्वेस्ट करता है और शायद बहुत सारे लोग ऐसे ही इन्वेस्ट करते हैं।
हम्म।
हमने जिसको एक, एक मायना दिया है ऐप के ऊपर जो आपकी आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं और फिर सही डिसीजन ले सकते हैं आपके इन्वेस्टमेंट्स के लिए।
हाँ। अच्छा, एक, एक अलग सवाल मैं आपसे, अ, अ, पूछना चाहती हूँ, क्योंकि हमारी ये कोशिश होती है कि जिन भी दर्शकों, अ, से हम एक्सपर्ट को मिला रहे हैं उनको अच्छे से मिलाएं, वो जाने कि इस एक्सपर्ट, अ, जो अभी इस काबिलियत के साथ यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर बैठे हैं उनकी खुद की जर्नी कैसी रही है। तो, अ, अ, आपका निवेश के साथ राब्ता कब बना, वो आपका इंट्रोडक्शन इन्वेस्टमेंट के साथ कब हुआ, रिस्क को लेकर आपने क्या-क्या अनुभव अब तक किए हैं?
श्योर श्योर मैंने एक्चुअली फर्स्ट टाइम इन्वेस्टमेंट किया था uh, शायद 2006 में। uh, मैंने एक टैक्स सेविंग एसआईपी शुरू करी थी uh, मेरे पहले जॉब के बाद।
अच्छा। वाह। पहला ही आपका बिल्कुल सही था, हैं?
Yes yes I I I lucky I think I got lucky.
<laughs> अच्छा। आप पढ़ते लिखते थे?
मैं शायद उस टाइम पे इतना नहीं जानता था इन्वेस्टमेंट्स के बारे में।
अच्छा।
uh, uh, मैंने अपना बी स्कूल से पास किया था और टैक्स सेविंग करने के लिए इन्वेस्टमेंट किया था, जैसे बाकी लोग ही हमेशा करते आए हैं ना।
अच्छा। हाँ, हाँ। शुरुआत तो टैक्स सेविंग से ही होती है, सही बात है, लेकिन उसमें भी अच्छा ये कि आप पीपीएफ की ओर आपका रुझान नहीं गया।
हाँ, इंडियंस का इंडियंस का हाँ नहीं, मेरे पास अभी भी पीपीएफ अकाउंट नहीं है।
<laughs> अच्छा।
नॉट दैट मैं बोल रहा हूँ कि लोगों को नहीं खोलना चाहिए। uh, uh, हर आदमी का अपना एक रिस्क एपेटाइट है और फ्यूचर आउटलुक है।
हाँ, बिल्कुल।
तो uh, मैंने टैक्स में इन्वेस्टमेंट शुरू किया, मैंने एसआईपी करी और एसआईपी का पहला फ़ायदा मुझे पड़ा जब मुझे पता चला कि uh, uh, देखते ही देखते काफ़ी बड़ी पूंजी जमा हो गई in two three years.
hmm, hmm. अच्छा।
And that taught me कि power of SIP is actually not investments returns, the power SIP is systematic savings.
hmm. सही बात है।
अगर जो पैसा आप बैंक अकाउंट से निकाल के सिस्टमेटिक इन्वेस्ट कर देते हो, वो uh, अगर आपकी आँखों से दूर रहता है और अगर आप उसको ज़्यादा छेड़खानी नहीं करते हैं तो आप बड़ा पैसा बना सकते हैं।
हम्म। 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 और यहाँ पर अनुशासन बहुत ज़रूरी है। कोई गलतियाँ भी हुई हैं अब तक की निवेश की जर्नी में?
एग्जैक्टली। यस यस सबसे बड़ी गलती आई थिंक बहुत लोग करते हैं, मैंने भी करी है।
अच्छा। हाँ।
uh, आप प्रॉफिट्स बुक करना uh, uh, कोई क्राइम नहीं होता।
हम्म।
And I think sometimes what happens, हम लोग समटाइम्स व्हाट हैपेंस हम लोग क्या करते हैं कि हम बहुत पढ़ते हैं, हम लोग बहुत बड़े लोगों के बारे में पढ़ते हैं, वॉरेन बफेट के बारे में पढ़ते हैं, उन्होंने कैसे इन्वेस्टमेंट्स किया पढ़ते हैं।
ये बहुत ज़रूरी बात कही आपने, हाँ। सही बात है। हाँ, हाँ।
अब वो एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर हैं और हम लोग एक रिटेल इन्वेस्टर हैं जो अपने फाइनेंशियल आउटकम्स के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
हम आ, आ, पैसा कमाना हमारा मेन बिजनेस हमारे जॉब से है या हमारे व्यापार से है, बट हम इन्वेस्ट करते हैं अपनी सेविंग्स को।
हाँ। सही बात है।
और अगर आप पीरियोडिकली प्रॉफिट्स बुक नहीं करते तो ये लॉस में कन्वर्ट हो जाता है बहुत बार।
हम्म। ओ अच्छा।
अ, तो मेरे साथ ये हुआ था 2008 में, अ, जब मैंने कुछ स्टॉक इन्वेस्टमेंट्स पहले किए थे और मैंने प्रॉफिट कभी बुक नहीं किया।
हम्म हम्म। हम्म
सो आई थिंक मैंने ये सीखा है कि I I don't blindly follow कि मुझे ज़िंदगी भर नहीं बेचना है।
हम्म हम्म हम्म।
इन्वेस्टमेंट सिर्फ खरीदने के लिए नहीं की जाती, बेचने के लिए जाती है।
हाँ बिल्कुल।
प्रॉफिट्स बनते हैं बेचने से और आप जब बेचते हो तभी आप कोई फाइनेंशियल गोल रियलाइज़ कर पाते हो।
हाँ हाँ।
आप अपने चिल्ड्रन एजुकेशन के लिए म्यूचुअल फंड यूनिट्स नहीं दे सकते, आपको उनको बेच के कैश में पैसा देना है, राइट?
सही बात है। सही बात है।
सो सबसे बड़ी मेरी गलती जो मैंने सुधारी है in last few years has been I follow a discipline way of investing.
hmm hmm.
तो डिसिप्लिन के इन्वेस्ट करने के लिए मैं अपना एसेट एलोकेशन प्लान फॉलो करता हूँ, जिसकी वजह से मेरे प्रॉफिट्स बुक हो जाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
और uh, अगर फॉर एग्जांपल मेरा ऐसा नहीं है but many people have this should have this approach कि आप अगर बोलिए कि अगर मैं स्टॉक में इन्वेस्ट करता हूँ म्यूचुअल में नहीं करता, और अगर आप बोलते हैं मैं तीस स्टॉक्स लूँगा सब मिलाकर, तो आपने अगर तीन परसेंट ऑफ अपनी सेविंग्स लगाई एक स्टॉक में, जब वो डबल हो जाए, कोई स्टॉक डबल हो जाए, तो आपका पोर्टफोलियो हिल चुका है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
एक स्टॉक अभी आपके पोर्टफोलियो में छः परसेंट लेके बैठा हुआ है, आप रीबैलेंस कर लीजिए।
हाँ। रीबैलेंस करो। सही बात है।
तो आप प्रॉफिट बुक करने में संकोच करेंगे तो जब मार्केट्स फॉल हो जाएंगे, एग्जैक्टली या या
जिसकी अभी बहुत ज़रूरत है, जिन्होंने 2021 में बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा रखा है, उनको आप क्या कहेंगे, कैसे रीबैलेंस कर लें अभी?
सो सी प्रॉफिट्स बुक करना is an end goal of rebalancing, I would put this way.
हाँ हाँ।
So आप अगर प्रॉफिट्स बुक करना है दिमाग में uh, लेके चलेंगे तो शायद आप गलत डिसीजन लें।
अच्छा।
आप uh, अपना एसेट एलोकेशन प्लान बनाइए, जो कि एक इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी है इन टर्म्स ऑफ कितना पैसा मुझे कहाँ लगाना है और कितनी अवधि के लिए लगाना है।
हम्म। हम्म। हाँ।
अ, अगर आप uh, पाँच साल के इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपने डिसाइड किया कि मैं sixty percent of my money equity mutual में लगाऊंगा और forty percent debt mutual fund में लगाऊंगा या एफडी में रखूंगा, uh, जब वो साठ परसेंट अगर मार्केट डबल हो गया, दैट मीन्स आपका वो पैसा शायद एक सौ बीस रुपये हो चुका है, राइट?
हम्म। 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 राइट।
अगर वो हो चुका है तो आपको अगर वापस साठ पे लेके आना है, बिकॉज एफडी उतना नहीं बढ़ा होगा, तो आपको चालीस से साठ रुपए बुक करना चाहिए प्रॉफिट, सो दैट आप बैक टू आपके एसेट एलोकेशन प्लान में आ जाए।
हाँ। राइट।
इससे प्रॉफिट भी बुक हो जाएगा और आ, आप अपना रिस्क भी कंट्रोल कर लेंगे।
हाँ। हाँ।
एंड अगर मार्केट फिर से गिरता है तो अगर वो साठ से आपका पैसा चालीस रुपये हो जाता है तो आप वापस जो प्रॉफिट बुक किया हुआ एफडी बढ़ा हुआ है उसको निकाल के वापस डालिए, बिकॉज आपको सिक्सटी फोर्टी मेंटेन करना है।
हम्म। हाँ। लगा हाँ। हाँ।
सो अगर आप ऐसे एलोकेशन प्लान प्लान फॉलो करते हो तो आप लॉसेस को कन्वर्ट करते हो into buying opportunities and profits को कन्वर्ट करते हो इनटू वेल्थ।
हाँ। ओके।
सो, ये मैंने सीखा है in in last ten years and we apply this in ET Money a lot.
मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ा उदाहरण है, बहुत बड़ी सीख है, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे ये मैसेज भी आता है कि फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स आप चूज़ कर रहे हैं उससे पहले ज़रूरी है कि आपके पास एक फाइनेंशियल प्लान हो, उसके तहत ही तो आप एसेट एलोकेशन करेंगे।
Yes, yes, exactly.
तो फाइनेंशियल प्लान जब हम कहते हैं तो उसमें क्या केवल हमारे लक्ष्य होते हैं और उन लक्ष्यों को पाने की कितनी अवधि होती है, क्या इतना ही कैलकुलेशन होता है या उससे भी ज़्यादा होता है?
सी, आप जितना सिंपल बनाएंगे उतना आपके लिए बेटर होगा, बिकॉज कॉम्प्लिकेटेड प्लान बनाने में शायद आपको महीनों लग जाएं, तो आप शायद पहले ही गिव अप कर लोगे।
हाँ। हम्म, अच्छा।
सो, uh, पहले स्टार्ट सिंप्लिसिटी से करिए।
हाँ।
uh, आप समझिए कि आपकी करंट uh, सेविंग्स क्या हैं after paying off your rent, EMIs, अगर आपका खुद का घर है तो बाकी भी खर्चे होंगे, uh, uh, तो आपके पास पैसा बचता कितना है।
हम्म। हाँ।
uh, uh, आपको पता होना चाहिए कि आपको अपने पैसे से क्या करना है।
हम्म।
uh, आप uh, uh, कौन से फाइनेंशियल गोल्स के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, is it retirement, children's education और an annual vacation, maybe giving a gift to your wife on any every wedding anniversary, it can be a goal as well.
hmm. तो मतलब ये सब short term long term goals divide करने होते हैं ऐसे?
आप गोल्स बनाइए, यस, आप long term, short term, mid term goals कराइए।
अच्छा।
For example, some people may have a goal like I want to, मुझे अपने होम लोन या घर खरीदने के लिए डाउन पेमेंट के लिए पैसा जोड़ना है, right?
अच्छा, सही बात है।
So it can be goal as well.
Hmm.
So आप अपने गोल समझिए। जब आप गोल समझेंगे तो आप एक और चीज़ समझेंगे आपको पैसा कब चाहिए, और तीसरे समझेंगे आपको कितना पैसा चाहिए।
हम्म। हाँ। कितना पैसा चाहिए?
या सो जब आप अब आप ये प्लान करेंगे कि आपको कब कितना पैसा चाहिए, आपको एक अंडरस्टैंडिंग होगी खुद की रिस्क प्रोफाइलिंग की, तो आपको पता चलेगा आप कितना रिस्क ले सकते हैं और जितना रिस्क ले सकते हैं उसके हिसाब के आपका रिटर्न डिटरमिन होंगे।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, हो सकता है कि आपका रिटर्न मार्केट से 12 से 15% भी आ सकता है।
हम्म।
अगर आप कम रिस्क लेंगे तो हो सकता है आपका रिटर्न 9 से 12% होगा।
हम्म।
अगर आप 9 से 12% कमाएंगे तो आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा सेम टाइम में पैसा अचीव करने के लिए। अगर आप 12 से 15% रिटर्न कमाएंगे तो आप कम पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं for the same time to earn the goal. So आपको कितना इन्वेस्ट करना चाहिए वो आपके फाइनेंशियल प्लान में आएगा।
ओके।
ए, एक बार आपका ये प्लान बन गया तो आप एसेट एलोकेशन प्लान फॉलो करके आपका इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
यहाँ पे उम्र कितनी इंपॉर्टेंट होती है आपकी, क्योंकि हम जोखिम की बात कर रहे हैं, हम एक फाइनेंशियल जर्नी की बात कर रहे हैं जहाँ पर न सिर्फ आपकी कमाने की क्षमता बढ़ेगी, रिस्क उठाने की क्षमता बढ़ेगी, उम्र भी बढ़ेगी, है ना? तो उस हिसाब से, उम्र के हिसाब से भी क्या प्लान में बदलाव होने चाहिए?
फॉर श्योर, बिकॉज जैसे ही आप uh, uh, एक एज क्रॉस करते हैं, से फोर्टी फॉर एग्जांपल, तो आपका रिस्क एपेटाइट ऑटोमेटिकली कम हो जाता है।
हम्म। हाँ।
Not of tolerating losses but about आप शायद uh, ऐसे रिस्क नहीं लेना चाहते जो आप थर्टीज़ में ले सकते हैं, बिकॉज आपकी फैमिली है।
hmm. सही बात है। और आजकल तो लोग अर्ली रिटायरमेंट सोच रहे हैं फोर्टीज़ में, है ना, अपनी लाइफ की, करियर की, इस खासतौर से सेकंड इनिंग की बात कर रहे हैं, तो ऐसे में तो लोगों के प्लान्स चालीस के बाद तो मैंने देखा है अमूमन बहुत ही ड्रास्टिकली बदल जाते हैं, जिसकी वजह से भी वो रिस्क नहीं ले पाते।
Yes, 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 या नहीं ले पाते, यस, नहीं ले पाते।
हाँ।
सो, आपका उम्र का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, uh, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आप जल्दी इन्वेस्ट करें।
हाँ।
सो कंपाउंडिंग का सबसे बेस्ट फ्रेंड है टाइम।
हाँ।
अगर आप जितना टाइम देंगे तो आपको जितना कंपाउंडिंग मिलेगा। uh, मैंने कुछ समय पहले हमने एक ET Money पे यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाया था कि आप सिर्फ टैक्स सेव करके करोड़पति बन सकते हैं, सिर्फ टैक्स सेव करके।
हम्म, हम्म। अच्छा। अच्छा।
आप अगर फॉर एग्जांपल आपका जो दो लाख रुपए आपको इंडियन गवर्नमेंट छूट देती है from section eighty C one point five lakh rupees और पचास हज़ार एन पी एस में, आप अगर ये दो लाख पैंतीस साल तक इन्वेस्ट करेंगे, आप पच्चीस साल की एज में स्टार्ट करेंगे और पैंतीस साल साठ साल की एज तक करेंगे, तो आपको शायद साढ़े तीन करोड़ के आसपास आपकी जमा पूंजी हो जाती है।
हाँ। हम्म। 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 हाँ।
सॉरी, आप तीस साल की एज में शुरू करेंगे तो तीस, तीन करोड़ के आसपास हो जाती है। अगर आप पच्चीस साल में शुरू करेंगे तो वही अमाउंट शायद साढ़े पाँच करोड़ हो जाए।
हाँ। बताइए।
सो पाँच साल जल्दी शुरू करने से आपके पास दो करोड़ ज़्यादा हो सकते हैं एट एज ऑफ सिक्सटी।
हम्म। हम्म।
सो उम्र का दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आप चालीस के बाद ज़्यादा रिस्क ले नहीं पाएंगे, तो आप जल्दी इन्वेस्ट करना शुरू करिए और जल्दी इन्वेस्ट शुरू करेंगे तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा एट the end.
महंगाई भी तो खा जाती है मेरे रिटर्न।
यस, यस, इसलिए रियल रिटर्न तो इन्फ्लेशन के बाद है, इसलिए ऑल द मोर रीजन आपको ऐसी जगहों पे इन्वेस्ट करना चाहिए जो आपका परचेसिंग पावर प्रोटेक्ट करे।
तो चलिए, मेरे ख्याल से समय लगभग खत्म होने वाला है, लेकिन हमारी चर्चा जो है ना वो बिल्कुल भी खत्म नहीं होती हुई दिखाई दे रही है। अब मैं जानना चाहती हूँ कि ET Money पे अगर कोई जाए तो उसको किस तरह की सर्विसेज आप देंगे, किस तरह से उनकी फाइनेंशियल जर्नी का आप एक ऐसा अहम हिस्सा बनेंगे कि आगे चलकर वो अपनी जो भी लाइफ के गोल्स चाहें वो अचीव कर सके।
सो, दो चीज़ें हैं ET Money पे आप जब आएंगे तो आपको दो तरीके से इन्वेस्टमेंट करने को मिलता है। एक हम बोलते हैं डी आई वाई इन्वेस्टर, आप do it yourself investor हैं, जिसमें आपने फाइनेंशियल प्लान, आपका खुद का एसेट एलोकेशन प्लान बना लिया है और आपको अभी बेस्ट फंड्स में इन्वेस्ट करना है, तो आप ET Money का ऐप यूज़ कर सकते हैं जिसमें हम बोलते हैं इन्वेस्ट विद इंटेलिजेंस।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो हमारे पास टूल्स हैं, इंटेलिजेंट टूल्स, जिसको बोलते हैं ET Money fund report card, जो हर म्यूचुअल फंड को इंडिया में रैंक करता है उसकी कैटेगरी में।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
सो जैसे लार्ज कैप फंड में हमारे पास ET Money रैंक है, मिड कैप फंड्स में ET Money रैंक है। इसका यूनिक तरीका यह है कि हम लोग रिटर्न्स को नहीं देखते सिर्फ, हम देखते हैं कि फंड ने डाउनसाइड प्रोटेक्शन कितना किया है इन द पास्ट।
अच्छा। हम्म।
अगर, अगर आप मार्केट गिरते हुए मार्केट में कम लॉस करेंगे, दैट मीन्स आप अच्छे फंड हैं।
हम्म।
एंड uh, आप रिटर्न सिर्फ मत दीजिए, बट आप कंसिस्टेंट रिटर्न्स दीजिए। सो अगर आप कंसिस्टेंट रिटर्न्स देते हैं तो ही आप अच्छे फंड हैं। तो ET Money पे आपको बहुत आसानी से गुड फंड्स मिलते हैं जो कंसिस्टेंसी और डाउनसाइड प्रोटेक्शन दोनों देते हैं।
तो आप बाकी जो इस तरह की सर्विसेज देते हैं, जिस भी तरह के ऐप्स अवेलेबल हैं, उनसे आप कितने अलग हैं, कितना नयापन है आप में
सो uh, सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी ऐप श्योर श्योर सो किफ़ायती तो uh, बहुत ज़्यादा है ET Money because we don't levy any charges.
और कितने किफ़ायती भी हैं आप?
हम हम इन्वेस्टर्स पे चार्ज लेवी नहीं करते बिकॉज हम लोग डायरेक्ट म्यूचुअल फंड अलाउ करते हैं बाय करना।
अच्छा। ओके।
डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में कोई कमीशन नहीं होती है जो हमें मिलती है।
ओके।
uh, तो आप जो म्यूचुअल फंड खरीदते हैं तो ऑफलाइन वर्ल्ड में तो आपके ब्रोकर या आपके एजेंट को कुछ कमीशन मिलती है तो आपका रिटर्न थोड़ा कम हो जाता है हर साल।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जब डायरेक्ट म्यूचुअल फंड खरीदते हैं without commission on ET Money app तो आपका रिटर्न हर साल थोड़ा बढ़ जाता है।
हम्म।
नो जस्ट एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। अगर आप सात हज़ार दो सौ रुपये की एस I P करते हैं पर मंथ और 25 साल तक अगर वो एस I P continue करते हैं तो डायरेक्ट प्लान में अगर आप करेंगे तो आपके पास 25 लाख रुपए ज़्यादा होंगे compare to a regular plan जो आप ऑफलाइन वर्ल्ड में बाय करते हैं।
हम्म। Right. हम्म।
तो सबसे बड़ी की, नो किफ़ायती एस्पेक्ट ऑफ ET Money ये है।
यही हो जाता है। हम्म।
एंड सेकेंड इज़ जब आप ET Money में आते हैं तो हम आपको प्रोवाइड करते हैं एक service call ET Money Genius जो कि एक ऑप्शनल सर्विस है।
हम्म।
आप अपने इसमें रिस्क प्रोफाइलिंग कर सकते हैं। Once you do risk profiling हम आपको पोर्टफोलियो रिकमेंड करते हैं एंड उस पोर्टफोलियो को मैनेज करते हैं इन अ वे दैट आपको अलर्ट्स आएंगे हर महीने कि आपके पोर्टफोलियो में आपको चेंज करना है कि नहीं। सो, आप अपने गोल्स पे ध्यान दीजिए, आप पैसा कमाने पे ध्यान दीजिए। Investment management ET Money कर लेगा, जस्ट दैट आपको आके हर महीने ऐप पे देखना है कि इस महीने का बेस्ट इन्वेस्टमेंट आपको कितना पैसा कहाँ लगाना है।
हम्म। हम्म।
सो, मैं एक एग्जाम्पल दूंगा आपको। हम जब एस I P शुरू करते हैं for example in in large cap fund and mid cap fund, तो हम एस I P करते जाते हैं करते जाते हैं।
hmm. राइट।
जो मैंने आपको एफ डी का एग्जाम्पल दिया, जब पैसा बढ़ भी जाता है तो हम निकालते नहीं हैं और हमको कोई बताने वाला नहीं होता है कि ये टाइम है कि आप थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडस्ट्री में बहुत कम लोग ऐसा बोलते हैं कि कब प्रॉफिट बुक करें।
हम्म।
सब लोग बोलते हैं खरीदने, तो आपको खरीदने के लिए बहुत लोग एडवाइस करेंगे, लेकिन जब बेचना है कोई बताता नहीं है, और जब जब बेचने का टाइम होता है तब हम वो नहीं करते हैं तो नुकसान हो जाता है।
हाँ। हाँ।
सो ET Money जीनियस में आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप रीबैलेंसिंग खुद ही कर लेते हैं, बिकॉज ऐप आपको बताएगा क्या करना है।
ओके। हम्म।
uh, इसका एक you know monthly subscription fee होती है जो आपको देनी पड़ती है और आप uh, अपने पैसे को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं।
ओके। हम्म।
तो आप दोनों चीज़ें हैं, आप डी I Y investor हैं तो आप खुद करिए, अगर आपको कुछ असिस्टेंस चाहिए तो आप ET Money जीनियस लीजिए।
बिल्कुल।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.